आपके अपने channel Vikas Guru mathematics analysis में आप लोगों के समक्ष लेकर हाजिर है क्लास नाइन्थ एक्सरसाइज 9.1 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में ही जो क्वेश्चन है उतना ही क्वेश्चन इस एक्सरसाइज में दिया हुआ है, तो आप थोड़ा ध्यान से क्वेश्चन को समझिए, काफ़ी इजी लगेगा क्योंकि इसमें कुछ है नहीं। इतना इजी है कि हम बता नहीं सकते, आपको खुद पता चलेगा जब वीडियो को अंत तक देखोगे। क्वेश्चन है कि which of the following figure lies on the same base. बोला जा रहा है कि इस फिगर में कौन से फिगर, ये यहाँ पे छह फिगर दिया गया है इस क्वेश्चन में, और ये छह फिगर में कौन से फिगर जो है वह सेम बेस पे और सेम पैरेलल लाइन के बीच में है। अगर वो है तो उसे राइट कीजिए, उसे लिखिए और कॉमन बेस को और पैरेलल लाइन को भी यहाँ पे लिखना है, दर्शाना है, दिखलाना है हमें। ये फर्स्ट फिगर में हम लोग देख पा रहे हैं क्या चीज़। इस फर्स्ट फिगर में आप देखोगे तो आप पाओगे कि यहाँ पर एक पी डी सी ट्रायंगल बन रहा है और एक ट्राइपीजियम बन रहा है A D A B C D. तो ए बी सी डी ट्राइपीजियम के अंदर जो ट्रायंगल है वो दोनों ट्रायंगल का बेस जो है वो डी सी है, यानी सेम बेस है और ये सेम पैरेलल लाइन के बीच में ये पोजीशन में है। तो इस बात को हमने लिखा कि triangle P D C and trapezium A B C D are on the same base C D and between the same parallel line A B and D C. यही अपना आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर इसका सेकेंड देखिएगा, इसमें आपको देखिएगा एक Parallelogram है और Parallelogram के अंदर एक ट्राइपीजियम है, लेकिन ये ट्राइपीजियम का बात करेंगे तो सेम बेस तो है लेकिन यह सेम पैरेलल लाइन के बीच में नहीं है, इस लाइन पे ये नहीं आ पाया। अगर यहाँ से ज्वाइन हो जाता तो बात बन जाता, तो इसमें ऐसा कुछ बात है नहीं। तो हमने लिखा parallelogram P Q R and trapezium S M N R on the same base, ये सेम बेस एस आर पे है but they are not between same parallel line, क्योंकि दोनों पी क्यू और एस आर पैरेलल लाइन के बीच में नहीं है। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर हम लोग देखेंगे थर्ड, ये क्वेश्चन नंबर थर्ड हुआ इसका। तो इस फिगर में देखेंगे हम लोग क्या चीज, ये देखिए बेस तो सेम दिख रहा है ट्रायंगल का और ये Parallelogram का। तो यहाँ पर हम बोलेंगे triangle T Q R and parallelogram P Q R S are on the same base, और वो सेम बेस का नाम भी लिखना तो क्वेश्चन में, तो सेम बेस क्या इसका हो गया Q R and between the same parallel line P S and Q R. Clear. अब देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर इसका फाइव, तो question number sorry question number four, तो फोर रह गया है तो फोर को हम लोग देख ही लेते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर हम लोग फोर देखते हैं।
तो इस फिगर में देखेंगे ये बेस तो है लेकिन सेम बेस नहीं है, पी क्यू का बेस छोटा है जबकि ये बेस तो बड़ा है, तो यहाँ पर ऐसा कुछ बात है नहीं। तो parallelogram A B C D जो है और ट्रायंगल आर पी क्यू जो है वह सेम पैरेलल लाइन के बीच में तो है but base is not same, नहीं, यही बात ना, A D and B C but they are not same base, A B sorry B C और पी क्यू जो बेस है वो सेम नहीं है। ये फिगर थोड़ा सा हमसे थोड़ा मिस्टेक हुआ है करने में, ये एक Parallelogram का शेप बन रहा था, थोड़ा आगे तक जाएँगे तो ये Parallelogram आप लोग को दिख रहा है और नीचे भी एक आप लोगों को Parallelogram ही दिख रहा है। और ये दोनों Parallelogram को देखा जाए तो सेम बेस इसका है, क्या चीज, ठीक है ना। हाँ, तो एक Parallelogram ये बन गया, दूसरा Parallelogram ये बन गया। तो parallelogram A B C and D and parallelogram A P Q D are on the same base A D. दोनों का कॉमन बेस क्या है, जो सेम है वह ए डी है and same parallel line A D and B Q के बीच में है। बात खत्म। अब देखिए क्वेश्चन नंबर हम लोग सिक्स की तरफ बढ़ते हैं। सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि इसमें देखिएगा बहुत सारा Parallelogram बन रहा है, ठीक है। इसमें भी हम लोग लिखेंगे parallelogram P Q R S and parallelogram A Q R D and parallelogram B Q R C are between the same parallel line. Also parallelogram P Q R S and B P B P S C parallelogram, ये सारा Parallelogram को हमने यहाँ मेंशन कर दिया, सभी सेम बेस और सेम पैरेलल लाइन के बीच में है। तो ये बात को हमने मेंशन किया, तो उम्मीद करते हैं आप लोग को समझ में आया होगा।